बहुत से लोग अलग अलग देवी देवताओं की चालीसा पढ़ते होंगे, लेकिन क्या आप चालीसा के महत्व को जानते हैं? क्यों पढ़नी चाहिए चालीसा और क्या है चालीसा पढ़ने के महालाभ, ये आज जानेंगे पंडित जी से। बताएं पंडित जी।
चालीसा यानी चालीस पदों का समूह। चालीसा में चालीस चौपाइयां होती हैं। चालीसा की चालीस पंक्तियों में देवी देवताओं की स्तुति की जाती है। जिस व्यक्ति को मंत्रों की समझ नहीं है उसे चालीसा का पाठ अवश्य करना चाहिए, और जिस व्यक्ति के मंत्रों का उच्चारण करने में दिक्कत होती है उसे भी चालीसा ही पढ़नी चाहिए, क्योंकि चालीसा सरल भाषा में लिखी गई है। आपका कोई इष्ट है तो उसकी चालीसा आपको जरूर पढ़नी चाहिए। चालीस दिनों तक चालीसा का पाठ करने से वह सिद्ध होने लगती है। हर देवी देवता की चालीसा के सिद्ध होने का समय भी अलग अलग होता है। चालीसा पढ़ने से तनाव कम होता है, आर्थिक स्थिति संतुलित रहती है, आत्मविश्वास बढ़ता है, मन को बल मिलता है। चालीसा पढ़ने से हर तरह का भय कम होने लगता है। नियमित चालीसा का पाठ करने से मनोकामना पूरी होती है। इसी क्रम में गणेश चालीसा पढ़ने से बुद्धि का विकास होता है। दुर्गा चालीसा पढ़ने से भय का नाश होता है। विंध्येश्वरी चालीसा पढ़ने से संपत्ति की प्राप्ति होती है। राधा चालीसा पढ़ने से मोक्ष की प्राप्ति होती है। श्री राम चालीसा पढ़ने से सद्गुणों की उत्पत्ति होती है। शिव चालीसा पढ़ने से अकाल मृत्यु का भय समाप्त हो जाता है। काली चालीसा पढ़ने से संतान की प्राप्ति और रोगों का नाश होता है। इसी तरह से जो भी चालीसा हमारे यहाँ हैं उनके कुछ न कुछ फल हैं। उन चालीसा को पढ़ने से हमें निश्चित रूप से कृष्ण चालीसा पढ़ने से भवसागर से मुक्ति मिलती है। तो कहने का मतलब है कि इस गणेश चालीसा का पढ़ने गणेश चालीसा को पढ़ने से बौद्धिक विकास होता है। तो इन चालीसा को अपने मन के अनुरूप जो हमारा लक्ष्य हो वैसा पढ़ करके हम अपने जीवन को सुखी बना सकते हैं। जय मां विंध्यवासिनी।